नमस्कार, एनएमएफ देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं नवेद और मेरे साथ हैं रोहित।
रोहित।
बात करेंगे कर्नाटक में आज से चुनावी बिगुल फूक चुका है, बज गया है, चुनाव आयोग ने चुनाव के तारीखों का ऐलान कर दिया है और अब तैयारियों की बात करेंगे। चुनाव की तारीखें क्या है उसके बारे में भी डिटेल देंगे, क्योंकि साथ ही अब चुनावी बिगुल तो फूक ही चुका है, आचार संहिता लागू हो गई है, कौन सी पार्टी यहाँ पर किस तरीके से मैदान में उतर रही है उस पर भी बात करेंगे।
जी।
BJP दाव खेल रही है इस बार Yediyurappa पे फिर से, 80 साल की उम्र है Yediyurappa की, लेकिन हाँ बिल्कुल।
हम्म। इसको थोड़ा सा समझ, इसको थोड़ा सा डिकंस्ट्रक्ट कीजिए ना। 80 साल BJP, एल के आडवाणी के साथ क्या हुआ और Yediyurappa के साथ क्या होता है?
80 साल BJP मतलब ये बड़ा आ, ऐसा खेल है जिसको ये कह सकते हैं ना कि BJP भी कई बदलाव देख रहे हैं BJP में हम, क्योंकि पूर्वोत्तर में जाती है BJP, जब पांच वहां पर जब पूर्वोत्तर स्टेट में इलेक्शन होता है तो वहीं के लोगों को तवज्जो दी जाती है।
हाँ हाँ। हम्म
दूसरे स्टेट में आप हिंदी भाषी स्टेट में अगर देखेंगे तो कोई भी ऐसा नेता नहीं है जिससे दूसरी पार्टी से अपने यहाँ पे लाओ और कोई बड़ा पद दे दो।
हम्म। बड़ा पद दे दो।
लेकिन पूर्वोत्तर में सीएम है हेमंता बिस्वा है, कांग्रेस से आए हुए थे, लेकिन देखिए क्या मजेदार काम कर रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
तो देखिए अलग अलग जगह पे अलग अलग स्ट्रेटेजी होती है। अब हिंदी पट्टी की पार्टी नहीं बची है BJP.
हम्म।
कर्नाटक में 80 साल के Yediyurappa पे अगर दाव लगाया जा रहा है तो उसके पीछे लिंगायत।
लिंगायत है और अंग्रेजी में जैसा कहते हैं, in Rome do as Romans do.
Yes,
वहां पर उसी तरीके का आपका चाल चलन होना चाहिए जिस तरीके से वहां पर आपको एक्सेप्टेबिलिटी मिल जाए। तो सबसे बड़ी बात, जैसा एक तरीके से आप इसको ऐसे भी समझिए कि कैसे कर्नाटक में जो ओबीसी वाली स्थिति आ जाती है, क्योंकि 60% एक तरीके से वहां का जो वोटिंग, वो जो आप वोटिंग पॉपुलेशन अपनी देखते हैं, वो 60% कम से कम ओबीसी जाति से आती है। और मुझे याद है कि BJP लगातार इसको, जैसे लगातार हम कह रहे हैं कि एक तरह के से कांग्रेस कोशिश कर रही है कि विक्टिम कार्ड प्ले किया जाए, BJP कोशिश कर रही है कि इसे किस तरीके से अपने पक्ष में ले आया जाए, जो राहुल गांधी का ओबीसी वाला, मतलब मोदी को लेकर के जो उन्होंने एक बयान दिया था।
एक और बड़ा दाव वहां पर BJP ने खेला है।
हम्म
एन चुनाव के पहले BJP ने जो वहां पर ओबीसी मुस्लिम थे उनको जो आरक्षण मिल रहा था वो कैंसिल कर दिया है और वो भी लिंगायत में बांट दिया है।
हम्म हम्म हाँ, तो मतलब अब आप इसको ऐसे समझ लीजिए कि ठीक है, वहां से भी क्योंकि होगा यही कि कांग्रेस भी इसी तरीके से आगे बढ़ रही है, क्योंकि अगर आपने राहुल गांधी की प्रेस कॉन्फ्रेंस को ध्यान से देखा हो तो ओबीसी वालों को साधने के लिए उन्होंने एक तरफ अशोक गहलोत बिठा रखे थे और दूसरी तरफ भूपेश बघेल बैठे हुए थे। और उसके बाद जिस तरीके से वो बात करते हुए नजर आ रहे थे, साफ तौर पर वो ये जताना चाह रहे थे कि भाई हम तो सम्मान करते हैं। एक देख लीजिए हमारा राजस्थान का मुख्यमंत्री है, मुख्यमंत्री भी अगर आप छोड़ देंगे तो उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट है, वो भी उस तरीके से ओबीसी, ठीक है। उधर आप भूपेश बघेल देख लीजिए, कर्नाटक में भी आप देख लीजिए स्थिति ऐसी ही है जहां पर आप ये देखेंगे कि जो ओबीसी वाला कार्ड है वो कांग्रेस भी खेलना चाहती है और इधर नरेंद्र मोदी के साथ BJP ये चाहती है कि और Yediyurappa का साथ उन्हें वैसे ही मिल जाएगा।
देखिए,
तो ये जो जातिगत खेल है मेरे हिसाब से, और कर्नाटक में यही रामबाण है।
ओबीसी की राजनीति तो है देखिए, और हाँ ओबीसी ओबीसी की राजनीति ना सिर्फ कर्नाटक बल्कि पूरे देश में रामबाण है।
हम्म लेकिन क्या इतना परसेंटेज कहीं है?
लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत पता है पॉलिटिकल नहीं नहीं पॉलिटिकल पार्टीज की सबसे बड़ी दिक्कत पता है इसमें क्या है?
हम्म हम्म
ओबीसी का सबसे बड़ा चेहरा कौन है देश में?
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी।
उससे बड़ा चेहरा लाओगे कहाँ से आप, कहाँ से लेके आओगे?
हम्म हम्म हम्म।
तो इसीलिए जब ओबीसी की बात होगी, ओबीसी की राजनीति अगर जहाँ पर होगी तो वहाँ पर BJP एज में रहेगी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एज में रहेंगे।
और उसी पे तो कांग्रेस फंस गई है ना। हम्म। हम्म।
अब कर्नाटक का पूरा अगर वो देखें तो लास्ट के कुछ दिनों में समीकरण बहुत बदले।
हम्म।
इस पूरी सिनेरियो में आप देखेंगे कि अब अगर मैं कर्नाटक की बात करूँ तो अभी कुछ दिन पहले की तस्वीर आई थी जहाँ पर अमित शाह पहुँचे हुए थे। अमित शाह ने नाश्ता किया था Yediyurappa की फैमिली के साथ, जबकि Yediyurappa का बड़ा विरोध हो रहा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
अमित शाह गए, उनके घर में नाश्ता किया और क्लियर कर दिया कि भैया जो जीत के लिए जरूरी है हम उनके साथ खड़े रहेंगे।
हम्म। बिल्कुल।
मंच से Yediyurappa ने और एक मिनिस्टर थे कर्नाटक के, उन्होंने एक तस्वीर अमित शाह को भेंट की।
हम्म।
अमित शाह के कंधों पर है इस वक्त कर्नाटक की जिम्मेदारी। और एक तस्वीर जो दी थी वो तस्वीर ये बता रही है कि BJP ने वहाँ पर अपना सबसे बड़ा दाव खेल दिया है, मास्टर स्ट्रोक चल दिया है।
हम्म।
उस तस्वीर में दो चेहरे थे, एक अमित शाह का चेहरा था और दूसरा चाणक्य का चेहरा था। तो चाणक्य जो BJP के हैं वो कूद गए मैदान में और ऐसे, हाँ, और वो दिया है।
एक संज्ञा जो उनके साथ हमेशा लगी रहती है।
मतलब ये पहले तो एक मतलब मीडिया कहती थी, लोग अब आप देखिए मंच से BJP के मुख्यमंत्री और मंत्रियों जैसे बड़े लोग दे रहे हैं अमित शाह को, अमित शाह मुस्कुराते हुए ले रहे हैं।
हाँ। मीडिया के द्वारा हाँ। हम्म। हम्म। सहर्ष स्वीकार रहे हैं।
मतलब ये माना जा रहा है BJP के अंदर भी कि जब रणनीति की बारी आएगी, जब सत्ताओं को बदलने की बारी आएगी, जब शिवसेना जैसी कोई परेशानी खड़ी होगी, जब नीतीश कुमार बहुत ज्यादा बोलने लगेंगे, तब अमित शाह सामने आएँगे।
हम्म। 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 या मध्य प्रदेश जैसी। हाँ।
और अमित शाह जब सामने आएँगे तो फिर नतीजे जो हैं वो BJP के पक्ष में होंगे, क्योंकि हाँ सब सब कुछ सब कुछ पता है।
बिल्कुल। वो चारों चीजें जानते हैं ना, साम दाम दंड भेद, उन्हें सब पता है कि कहाँ किस तरफ जाकर कौन सा रास्ता अपनाना है। मध्य प्रदेश में अगर चीजें बदलनी है तो कैसे बदलनी है, गोवा में अगर कुछ स्थिति बनानी है तो कैसे बनानी है। यहाँ तक कि अशोक गहलोत तक की उन्होंने एक तरीके से अगर आप कहें तो जड़ें हिला दी थी पूरी तरीके से, जब उन्होंने उस समय पे भी ऐसा लग रहा था कि आज सिंधिया तो आ गए, क्या आप सचिन पायलट भी इस तरफ आ जाएँगे। तो अगर आप एक लंबा इतिहास देखेंगे इन सारी की सारी चीजों का तो आपको मतलब उंगलियों में गिनने मुश्किल हो जाएँगे। उदाहरण इतने हैं जहाँ पर अमित शाह ने जाकर, हालाँकि उस पर एक अपना विवाद, मतलब एक वाद विवाद किया जा सकता है,
नहीं, वहाँ पर वहाँ पर दो दो चीजें हो जाती है। वहाँ पर आपको अपनी पार्टी से भी लड़ना है और दूसरी पार्टी से भी लड़ना है।
दूसरी पार्टी से भी लड़ना है।
राजस्थान के अंदर जो भीतरघात है वो इतनी ज्यादा है कि वहाँ पर BJP को अभी भी मैनेज करने में बड़ी दिक्कत आएगी।
हम्म हम्म
वसुंधरा राजे के साथ क्या करना है BJP अभी तक डिसाइड नहीं कर पाई है।
हम्म हम्म
तो अभी क्योंकि कर्नाटक है, कर्नाटक के बाद आपका राजस्थान आ जाएगा, आपके बाद मध्य प्रदेश आ जाएगा, आपके बाद छत्तीसगढ़ आ जाएगा, और ये तीनों स्टेट ऐसी है जिसमें से दो में, तीनों पे पहले तो कांग्रेस ही जीती थी, जिस फिर दो आप एक BJP ले आई सिंधिया, सिंधिया की बदौलत, लेकिन अब फिर वहाँ पर कमलनाथ एक्टिव हो गए
हम्म हम्म हम्म, हम्म, मध्य प्रदेश आपकी हुई है, हाँ। तो कर्नाटक और मध्य प्रदेश तो आपको बचाना ही बचाना है।
तो बस ये हाँ।
छत्तीसगढ़ तो आपके लिए एक नया चैलेंज है, छत्तीसगढ़ तो आपको स्टैब्लिश करना है। लेकिन जो आपने राजस्थान वाली बात करी, जितना फूट और जितनी विवाद वहाँ कांग्रेस को लेकर है, जितना विवाद उतना ही तो हमको याद है ना पिछले चुनावों में जो नारे लगते थे कि मोदी तुझसे बैर नहीं, वसुंधरा तेरी खैर नहीं, तो वो तो जब सीधे सीधे सामने से ही बोला जा रहा है तो फिर स्थितियाँ मुझे लगता है वहाँ पे चाहे दोनों को ही आप देख लीजिए, चाहे BJP को ही देख लीजिए, चाहे कांग्रेस को ही देख लीजिए, दोनों की अंदर स्थिति वैसी की वैसी ही है। लेकिन कर्नाटक में वापस आते हुए अगर आपको इस समय पे ये लग रहा है कि Yediyurappa उनके लिए एक एक ऐसी स्थिति तक उन्हें पहुंचा सकते हैं जहां से भाई BJP एक जीत का ख्वाब देख रही है। तो कांग्रेस की तरफ से आपको क्या लगता है, क्या काउंटर मेजर्स हो सकते हैं?
कांग्रेस की तरफ से बहुत अच्छी बात कही। कांग्रेस की तरफ से अगर कांग्रेस अभी से डिसाइड कर ले कि कौन चेहरा होगा तो कांग्रेस बड़ा खेल कर सकती है।
हम्म।
देखिए पिछला भी इलेक्शन अगर आप देखेंगे तो कांग्रेस ने कर्नाटक में बहुत अच्छा किया था, बुरा नहीं किया था।
हम्म।
आप वोटिंग परसेंटेज देखें या सीटों के लिहाज से देखें तो कांग्रेस लड़ाई में थी। सिर्फ दिक्कत कहां पर आती है, कांग्रेस अपने नेताओं को मैनेज नहीं कर पाती है, चुनाव के पहले टिकट वितरण में मैनेज नहीं कर पाती है, जो लोकल बॉडी होती है वो अलग से कुछ अपने खेल कर देती है, यहाँ पर अलग लोग आ जाते हैं उनके टिकट, तो वो जो मैनेजमेंट है वो देखिए BJP का तगड़ा है, उसमें कोई शंका शक शुबा नहीं।
हम्म।
लेकिन अगर कांग्रेस कर्नाटक में डीके शिवकुमार को सीएम फेस बनाती है तो उसके बाद वहां पर चीजें बदल सकती हैं, क्योंकि डीके ओबीसी हैं, दूसरा एक पावरफुल नेता है, राजनीति को अच्छी तरह से समझते हैं और कांग्रेस को जिंदा किया हुआ आदमी है वो, तो इस वजह से अगर वो आते हैं तो बहुत हद तक कांग्रेस लड़ाई में न सिर्फ आएगी बल्कि उसका असर भी दिखेगा।
हम्म। और डीके डीके शिवकुमार भी ओबीसी ही ओबीसी। हम्म। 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 उन्हीं का चेहरा आपको लगता है तय कर देना चाहिए चुनावों से पहले?
बिल्कुल कर देना चाहिए कांग्रेस के लिए। ऐसे वक्त में वो खड़े रहे हैं हर वक्त साथ में। जब भी क्या आप देखिए, जब मध्य प्रदेश के लोग टूट रहे थे तो उठा के आपको लेके जाना पड़ता है शिव कुमार की शरण में, राजस्थान के लोगों को दो दो बार लेके जाना पड़ता है, जहां पर भी कुछ दिक्कतें होती है शिव कुमार ही तो आते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जब शिव कुमार हैं तो एक्सेप्ट कीजिए, हैं
हम्म। थोड़ी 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 अहमद पटेल की याद दिलाते हैं।
हाँ हैं तो एक्सेप्ट कीजिए ना। पैसा भी आपको लगा के पार्टी में दे रहे हैं, आपको लोग भी जुटा के दे रहे हैं, तो ऐसे मतलब ताकत है तो ताकत का एहसास होना चाहिए पार्टी के अंदर कार्यकर्ताओं को।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, तो ये है कर्नाटक की स्थिति अभी हाल के समय में।
दस तारीख को, दस मई मतदान होना है, तेरह को नतीजे आएंगे, लेकिन इन सब के पहले बड़ा भीषण घमासान होगा।
और हाँ। हम्म। हम्म। बिल्कुल, और इसमें जो ओबीसी को साथ जाएगा, मेरे हिसाब से मुझे हमें हमें तो कम से कम यही लगता है कि जो साठ फीसदी ओबीसी को साथ जाएगा, जिसमें जैसा नावेद सर ने बताया कि BJP के पास सीधे सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को वो खड़ा कर सकते हैं और सीधे कह सकते हैं कि भाई सबसे बड़ा ये जो चेहरा है वो तो हमारे ही पास है। लेकिन देखते हैं, हर बार लड़ाई चेहरों से नहीं जीती जाती, कई बार इधर उधर और सारी की सारी चीज़ें भी, गुणा गणित भी जो है, हाँ, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको समेटना पड़ता है, जिस वजह से हम अमित शाह का उदाहरण दे रहे थे कि अगर बात ऐसे नहीं बनेगी तो कान फिर घुमाकर पकड़ा जाएगा, लेकिन पकड़ा जाएगा।
एंटी इनकम्बेंसी बहुत सारी चीजें होती हैं, लेकिन हाँ हाँ बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारी चीजें हैं जो ये कह सकते हैं कि ब्रह्मास्त्र उनके तरकश में इतने सारे हैं कि वो कौन सा लग जाएगा उसके बाद आकलन करते रहेंगे, वो मार के हट जाएंगे वहां से।
हाँ।
और अमित शाह के लिए सबसे अच्छी बात ये कही जाती है कि अभी हम ये सोच रहे हैं कि अमित शाह कर्नाटक के ऊपर दिमाग लगा रहे हैं, अमित शाह कर्नाटक की स्ट्रेटेजी भी बना चुके होंगे और अब वो राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के लिए लोगों से मिल रहे होंगे।
हम्म। हम्म।
तो ये अमित शाह हैं, तो उन्हें पढ़ना वाकई ये कह सकते हैं कि राजनीति के छात्रों को पढ़ना चाहिए अमित शाह को, और आने वाले वक्त में पढ़े भी जाएंगे वो।
हम्म, तो ये।
जैसे मोदी को भी कहा जाता है कि जिसको नेता बनना है वो मोदी को देखे, मोदी को समझे, उनके हाव भाव को देखे, तो बहुत हद तक चीजें समझ में आ जाएगी। तो आजकल एक पर्सोना क्रिएट कर दिया जाता है आदमी के आगे। अब कर्नाटक में क्या होगा, जनता के सामने कौन सी पार्टी अपना पर्सोना क्रिएट करेगी, इस पर भी हमारी नजर रहेगी। फिलहाल नमस्कार।